पंजाब दे उधियोगमंत्री मदनमोल मित्तल ने अपने अमरिसर दोरे दुरान पंजाब कांग्रेस ते स्यासी अमला कर देया क्या कि 10 नुवंबर नू होई सरबत खाल साथ दे पिछे कांग्रेस अदे आम आदमी पार्टी दा हाथ है क्योंकि उना दे कुछ लोग उस्वेच शामल वी सन उना क्या कि पंजाब दे जो कुछ हो रहा है उस पिछे भी कांग्रेस दा हाथ है उना सुखबीर बादल वालो आई एस आई ते ब्यान नू सही दस्या उना क्या कि वी सोस्तारान या चोनाच अकाली पाजबा मिलके लड़न गे अते जितन गे पंजाब दी सीपियस डॉक्टर नवजोत को और सिद्धू दे ब्यान ते उना क्या कि ए उना दा निजी फैसला हो सकता है कैप्टन अमरिंदर सिंग दे परदान बननते उना क्या कि जो कैप्टन अमरिंदर सिंग 2007 सन ओ आज नहीं हन मित्तल ने कांग्रेस आगवांदी तोलना बिच्चु नाल कीती ते क्या कि बिच्चु नू जादवी छेड़ो डांगी ही मारता है जो घटने हुई है यह बड़ी कंस्पिरेसित हैं बड़ी साज़स्यों और पर्टिकुलर्ली वेन वी अरेंटिंग दे एलेक्शनिया जो सर्वत खाल्चा का प्रोग्राम हुआ यहां अमरिंदर के पास अब उसमें देखिए मंच पे कौन लोग जाते हैं वांबुक कॉंगर्स के नेता थे बीएसबी का भी एक नेता था चुरमनी नेता और आपके नेता मुझे एज आई सी एज स्टूडेंट अप्लिटिक्स के यह सारव वही चक्र जो पहले चला था कॉंगर्स के राज में जिस डंक से घटने उस वक्त हुई यह घटना चक्र उसी डंका हुआ अगर आप डोप टेस्ट को इसके साथ जोडते हैं इसका मुला आप इस विचे की गंबीरता को नहीं देखते हैं डोप टेस्ट इस इस इंडिजिलिस्ट अब्जेक्टि यह के परजाम में शांती होग यह तो पार्लिमेंटरी बोर्ड है वो चाहे आपको बना दे चाहे मुझे बना दे इसमें तो कोई पाती नहीं किसी दूआ कैप्टन अमरेंदर सिंग पहले भी कैप्टन अमरेंदरी लीड कर रहा था अब कैप्टन अमरेंदर में कुछ जादा नर्धी आ गए पिछले 2012 के बाद 5 साल उसने भी तो उमर उसकी आगे बड़ी है तो शक्ती भी तो कम होती है दोचना तो उनके नेत्रित में लड़े गए तो मैं उनको बिच्चू की प्रभाशा ये मैंने कहानी सनाई है ऐसा नहीं कहीं कल आप कहें देखो जी उनने बिच्चू कहा दिया या रिस्पेक्टर लीडिस आप पंजाब आई रिस्पेक्टर ब्यूर पोर्ड पांज आप टोड़े